शास्त्रों में जिसकी पूजा भी वर्जित है, शास्त्रों में जिसमें स्नान करना भी वर्जित है, और एक ऐसी नदी जिसको शिव जी का श्राप लगा है दोस्तों, आज उस नदी का हम आपको दर्शन कराने जा रहे हैं। हम आपको एक किस्सा बताते चले दोस्तों कि हमारे वेदों में, हमारे ग्रंथों में ये उल्लेख है कि ये एक ऐसी नदी है जिसमें भगवान राम ने जलसमाधि ली थी। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं सरयू नदी की और हम हैं इस समय अयोध्या में। किस्सा कुछ इस तरीके से है दोस्तों कि भगवान राम ने जब इस नदी में जलसमाधि ली तो शिव जी को बहुत क्रोध आया और शिव जी ने इस नदी को, ये जो नदी आप बहते हुए देख रहे हैं दोस्तों, इसको श्राप दे दिया। और श्राप ये दिया कि जाओ, तुम्हारी जीवन में कभी कोई पूजा नहीं करेगा और कोई स्नान नहीं करेगा, और यदि कोई स्नान कर भी लेगा तो उसको इस यहाँ के स्नान का कोई फल प्राप्त नहीं होगा। वेदों में, ग्रंथों में इस तरीके का विवरण भी मिलता है दोस्तों कि जब ये बात नदी, सरयू नदी को पता चली, सरयू नदी पैरों में गिर पड़ी शिव जी के, और उन्होंने बहुत ज़्यादा क्षमा याचना की। बहुत ज़्यादा क्षमा याचना से थोड़े से प्रसन्न होकर के शिव जी ने कहा कि ठीक है, जाओ, यदि कोई तुम्हारे जल में स्नान करेगा तो उसको पुण्य तो नहीं मिलेगा लेकिन पाप भी नहीं लगेगा। तो ये कुछ किस्सा है दोस्तों अयोध्या का, और अयोध्या की में बहने वाली सरयू नदी का, जो आगे चल कर के बलिया और छपरा के बीच में गंगा में विलीन हो जाती है। और दोस्तों आज हम उसी घाट पर हैं जिस घाट पर हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री हर साल लाखों दिए जलवाते हैं। बहुत खूबसूरत नज़ारा है दोस्तों, जैसा कि अभी आपने वीडियो में देखा है। और हम हैं इस समय एक नाव पर, और यहाँ का बहुत खूबसूरत नज़ारा हमको देखने को मिल रहा है। और यहाँ तरह तरह के लोग हैं दोस्तों, जो हमारे ग्रंथों में वर्णित है उसके ठीक विपरीत यहाँ उतनी ही श्रद्धा है लोगों में, उतनी ही ज़्यादा स्नान करने की ललक है लोगों में, और उतनी ही ज़्यादा पूजा पाठ की ललक है। यहाँ पर पूजा पाठ भी चल रहा है, यहाँ पे स्नान भी चल रहा है, यहाँ पर सब कुछ चल रहा है जैसा कि अन्य नदियों के किनारे होता है। तो आज हम इस शापित नदी का, शापित नदी इसको कह सकते हैं दोस्तों, आज इस शापित नदी का दर्शन आपको सीधे घाट से करा रहे हैं। और आगे हम आपको अभी ले चलते हैं उस जगह पे जहाँ पर कि सरयू नदी के घाट से पानी ले जा करके और एक बहुत ही खूबसूरत जगह, एक स्थान बनाया गया है, और उस स्थान के बारे में आपको मैं वहाँ पे चल के जानकारी अभी दूंगा। चलते हैं वहाँ पर।
दोस्तों अब हम आ गए हैं उस घाट पर जिसको राम की पैड़ी के नाम से जाना जाता है। और ये पवित्र जल, सरयू का पवित्र जल जो है यहाँ हमारे बिल्कुल नज़दीक से गुजर रहा है। ये वही स्थान है दोस्तों जहाँ पर कि हमारे प्रदेश के मुख्यमंत्री ने एक नई प्रथा चालू की कि दीपावली पर कई लाख दिए यहाँ जलाए जाते हैं, कभी 21 लाख, कभी 51 लाख दिए। ये थोड़ा सा घाट दिखा दीजिए। ऐसे ही घाटों पर ये दिए जलाए जाते हैं दोस्तों। जैसा कि आप टीवी के समाचारों में देखते हैं, जब दिए जलते हैं तो ये पूरी की पूरी जगमगाहट यहाँ पर होती है दोस्तों। और ये बहुत शानदार नज़ारा है यहाँ का। और सबसे बड़ी चीज़ ये है कि यहाँ पे साफ़ सफाई की व्यवस्था नगर निगम अयोध्या के द्वारा बहुत सुंदर की गई है, बहुत अच्छी व्यवस्था है दोस्तों। ये देखिए यहाँ पर एक तरफ पानी है, दूसरी तरफ वो यहाँ पर नहाते हुए लोग हैं, कुछ मनोरंजन करते जानवर भी दिखाई दे रहे हैं दोस्तों। ये देखिए बंदर लोग कैसे पानी वानी में पता नहीं क्या ढूंढ रहे हैं, वानर राज हैं ये। और देखिए पता नहीं अपने मतलब की कोई चीज़ वो ढूंढ रहे हैं पानी में। देखिए कितना सुंदर नज़ारा है ये और बड़ा खूबसूरत, पता नहीं क्या ढूंढ रहे हैं, क्या चीज़ इनकी गुम हो गई है। और दोस्तों यहाँ से नज़ारा हम आपको दिखाते हैं, ये कितना खूबसूरत नज़ारा महादेव ट्रस्ट का है अयोध्या का। ये पूरा का पूरा जो है वो आपको दिखाई दे रहा है वीडियो में। और यहाँ आकर के हम बहुत अच्छा फील कर रहे हैं दोस्तों, और आप भी अच्छा फील करेंगे क्योंकि ये जो घाट है ये नए घाट के नाम से जाना जाता है अयोध्या में। और ये वही नदी है दोस्तों जो कि शापित नदी मानी जाती है, जिसके बारे में मैंने अभी आपको बताया। यहाँ साधु भी आते हैं, संत भी आते हैं। यहाँ पर वानर राजों का डेरा भी है और छोटे छोटे बच्चे कोई फुग्गा बेचते हुए, कोई सांप का खेल दिखाते हुए इस तरीके से भी दिखाई दे रहे हैं। कुछ अच्छा है तो कुछ चिंता में भी डालने वाला है दोस्तों, लेकिन हमें बड़ी खुशी है कि ये स्थान जो है वो साफ़ सफाई के मामले में बहुत अच्छा है और जिस नदी के किनारे साफ़ सफाई होती है या पानी साफ़ होता है उसको देख करके अपने आप मन प्रसन्न होता है दोस्तों। और देखिए यही कारण है कि यहाँ पर बहुत दूर दूर से जनता आती है और सबसे पहले आने का प्रयास करती है इसी जगह पर राम जन्मभूमि के दर्शन करने के बाद या उसके पहले। तो हम आपको दिखाना चाहेंगे इसका विस्तार देखिए दोस्तों, ज़रा ये थोड़ा सा विस्तार दिखा दीजिए। यहाँ से विस्तार देखिए, ये कितना खूबसूरत नज़ारा है। यहाँ पर जो है बाग बगीचे भी बने हुए हैं और इस तरीके से लोगों की बैठने बैठने की व्यवस्था की गई है। वहाँ LED lights वगैरह की भी व्यवस्था है और यहाँ मंदिरों पर, घाटों पर जाने के लिए बहुत सुंदर सुंदर सीढ़ियाँ हैं जहाँ पर कि दीपावली के दिन लाखों करोड़ों दिए भी जलाए जाते हैं दोस्तों। तो ये बहुत खूबसूरत नज़ारा है। वहाँ से कट करके पानी जो आता हुआ दिखाई दे रहा है ये भी अपने आप में बहुत अद्भुत है दोस्तों। और ये भी एक ब्रिज बनाया गया है आने जाने के लिए लोगों के लिए पैदल। यहाँ साधु संत भी दिखाई दे रहे हैं और छोटे बच्चों से लगा करके और बड़े बच्चों तक बहुत खूबसूरत नज़ारा है दोस्तों। हम आपको लाइव दिखा रहे हैं यहाँ से। और ये जो घाट है ये अपने आप में बहुत खूबसूरत, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है दोस्तों। यदि आपको कभी अयोध्या आना हो तो निश्चित रूप से आप नए घाट पर भी आएँ।